नमस्ते साथियों चुनाओं में जैसे हम लोगों को भी दौर दूप रहती हैं मिडिया के साथियों को भी भूत परिश्णम करना पड़ता है रात दिन दौरना पड़ता है अलग अलग लोकेशन को कवर करना पड़ता है तो आप लोगों ने भी बहुत कस्ट उठाया है मैं आशा करता हूँ कि मिडिया जगत के सभी साथियों का स्वास्त अच्छा रहा होगा और पिखले एकाज सब्ता का जो विराम मिला है उसके कारण भी अब आप फ्रेश होकर के फिर से मैदान में आये होंगे तो अठार भी लोग सभा और वैसे भी हमार यहां ब्यक्तियों का स्वास्त अच्छा होगा और पिखले एकाज सब्ता का जो विराम मिला है उसके कारण भी अब आप फ्रेश होकर के फिर से मैदान में आये होंगे तो अठार भी लोग सभा और वैसे भी हमार यहां व्यक्ति के जीवन में अठार भी इसका बड़ा महत्तव होता है एक नए कालखन में प्रोवश करता है टीनेस समापत करके यह अठार भी लोग सभा एक प्रकार से नई उर्जा युवा उर्जा और कुछ कर्ग गुजरने के इरादे वाली ये लोकसभा है और आजहादी का अमरित बहुत सो के बात का ये पहला चुनाव है और एक प्रकार से ये वो 25 वक्त हैं जो हमारे अमरित काल के 25 वक्त है और जो 2047 देश जब आजहादी की शताब्दी मनाता होगा एक प्रकार से उन सपनों को साकार करने है एक बहुत महत्वपुन पड़ा ये अठारवी लोकसभा है सात्यों एंडिये सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने का देश वास्यों ने आदेश दिया है मैं देश वास्यों का फिर से एक बार ये आउसर देने के लिए रदेश से आभार वेक्ते करता हूं और मैं देश वास्यों को विश्वास देता हूँ कि पिछले दो टम्बें जिस गती से देश आगे बढ़ा है समाज के हरक्षेत्रबें परिवर्तन साफ साफ नजर आ रहा है पचीस करोड लोगों का गरीबी से भार आना ये अपने आप में हर भारतिये के लिए बड़ा गर्व का विश्वास है और मैं देश वास्यों को विश्वास दिलाता हूँ कि अठारवी लोगसभा में भी हमारे पांच साल के कारकाल में भी हम उसी गती के साथ उतने ही समर्पन भाव से देश की आशा अकांशाओ को पूर्ण करने में कोई कमी नहीं रखेंगे आज सुबह एंडिये की मिटिंग हुई थी एंडिये के सभी साथियों ने मुझे फिर से एक बार इस दाईत्यों के लिए पसंद किया है और सभी एंडिये के साथियों ने राश्पती जी को इसकी जानकारी दी और राश्पती जी ने मुझे अभी बुलाया था और मुझे प्रधान मंत्री डगिंजेनरेटर के रूप में काम कर एक निम्यूक्ति दी है और मुझे शपत समारों के लिए और मंत्री परश्द के सदस्यों के सूची के लिए उन्होंने सूचित किया है मोटे तोर पर मैंने राश्पती जी को कहा है कि हमें नव तारिक शाम को सुविदा रहेगी अब बाकी डिटेल तो राश्पती भवन वर्काउट करेगा और हम तब तक मंत्री परश्द की सूची राश्पती जी को सुप्रत करेंगे उसके बाद सप्रत समारों होगा साथ्यों सरकार एंडिये की एक प्रकार से एंडिये बान एंडिये टू एंडिये थ्री ये एक निरंतरता है और हमारे संकल्पों को ले करके सूच आसन के प्रति हमारी प्रतिबद्धता को ले करके और देश के सामान ने जन के सपनों को पुरा करने के प्रयास के रुप में इस निरंतरता को हम और अधिक उर्जा के साथ और अधिक व्यापक विजन के साथ आगे बढ़ाएंगे और समय सिमा में लक्षों को प्राप्त करने का हमारा प्रयास रहेगा 2014 में मैं बहुत नया था मुझे अब एक लंबे समय तक इस कारका अनुभव मिला है मारी टीम को अनुभव मिला है और इसलिए हमारे लिए अब तुरंत ही काम को आगे बढ़ाना बहुती सरल रहने वाला है और इस अनुभव का लाभ भी देश की सेवा करने में मिलने वाला है इन दस साल के कारकाल के दर्मियान भारत की बैश्विक जो चबी बनी है दुनिया के लिए एक विश्व बंदू के रूप में भारत उभरा है इसका मक्सिमम एडवांटेज अब शुरू हो रहा है और मुझे पक्का विश्वात है ये पांच वर्ष बैश्विक परिवेश में भी भारत के लिए बहुत उप्योगी होने वाले हैं दुनिया अनेक संकटों से गुजर रही है अनेक कनावों से गुजर रही है अनेक आपधाऊं से गुजर रही है ऐसी विकट परिस्तिती दुनिया ने बहुत लंबे अर्षे के बाद देखी है हर देश इन सारी समस्याओं के बीश अपने आपको बचाए रखना, बढ़ाते रहना चुनोतियों का डगर डगर पर सामना कर रहा है हम भारत वाले रोग, हम भारत वासी, खुद नशीब है कि इतने बड़े संकटों के बावजूद भी हम आज विश्व की सबसे तेज गती से बढ़ने वाली एकोनोमी के रूप में जाने गए हैं ग्रोथ के विशे में भी दुनिया में हमारी भावाई हो रही है अब एक स्टेबल गवर्बर्मेंट मिलने के कारण और परिचीत व्यवस्था और नेत्रत मिलने के कारण दुनिया का भारत के प्रती रुझान, भारत के प्रती उनका आना बहुत तेज गती से होने वाला है और मुझे विश्वास है कि देश के सभी राज्यों को इसका लाब मिलेगा देश की युवात पीडी को सबसे ज़्यादा लाब मिलेगा विकास के नए उचाईयों को छूने में एक बैश्विक भागीदारी का वातावरण आने वाले पात साल में बनने वाला है तो इसी संकल्पों और आदर्शों के साथ हम आगे बढ़ेंगे मै राश्पती जी का रदय से आभार वेक्त करता हूँ कि एक बहुत बड़े महत्वपूंदाईत्व के लिए उन्होंने मुझे निमंत्रित किया है आप सबका भी दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद तैंक यू सेब मुलाकात के बाद ये तमाम बातें उन्होंने कहीं है नौ जून की शाम का वक्त हाला कि उन्होंने इसाब कर दिया कि हमने नौ जून के लिए शाम के वक्त की बात की है और राश्पती कारेले से इसकी जानकारी पूरी आ जाएगी और उन्होंने बताया अपने विजन को लेकर उन्होंने बताया कि क्या विजन रहने वाला है अठारवी लोकसभा को तरुणाई से जोड़ा यूववस्था से जोड़ा और बताया कि अब और तेजी से काम किया जाएगा जनता ने NDA को तीसरी बार सेवा का मौका दिया है अठारवी लोग साभा में भी उसी गती से काम होगा इस बार भी समर्पन देशित के लिए काम करेंगे उन्हों ये भी कहा कि चुकि वो पूरी व्यवस्था से परचित है लहाजा जो रूड मैप है उसको लेकर अब काम करना शुरू कर दिया जाएगा राश्पती से मुलाकाद के बाद वो मीडिया से चर्चा कर रहे थे मीडिया की कुशलक शेम भी उन्होंने पूछी इस बात का भी जिक्र है किया कि 10 साल में भारत की जो चवी अंतराश्टी इस्तर पर बनी है वैश्विक चवी वैश्विक पॉजिटिव चवी उसका भी जिक्र उन्होंने इस दोरान किया राश्पती से मुलाकात के बाद सरकार बनाने का दावा उन्होंने पेश किया था और अब 9 जून पर सबकी निगाहें टेकी रहेंगी नौजून शाम का वक्त उन्होंने मांगा है राश्पती कारेल से इसका पूरा कारेकरम फाइनल होते ही ये जानकारी दर्शकों तक भी पहुंचेगी कि कब शाम में कब 9 जून को ये शपत ग्रहन समारो होता है निगाहें इस बात पर भी कि कौन-कौन 9 तारीख को ही प्रधान मंत्री पत्किश अपत तो नरेंद्र मुदी लेंगे ही लेकिन और कौन-कौन चेहरे हैं जो नजर आने वाले है कई मंत्रियों को हार का स्वाद चखना पड़ा है तो क्या कुछ अब नजर आता है क्या फिर से मौका मिलता है इस तरह के तमाम जोटकले हैं वो अब लगाई जा रही है